नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Northeast Live और मुद्दा के संग के साथ स्टूडियो में मैं रंजीत। पिछले 24 घंटे में CORONA VIRUS के जो आंकड़े सामने आए हैं वो चिंताजनक है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक पिछले 24 घंटे के भीतर देश में CORONA VIRUS के 3,900 नए केस सामने आए। इसी 24 घंटे के भीतर एक सौ पंचानवे लोगों की मौत हो गई। वहीं लॉकडाउन के तीसरे चरण में मिली छूट और देश में देखने को मिल रहे नज़ारों ने एक नई चिंता सामने ला दी है। पूर्वोत्तर भारत की बात करें तो अब तक कोरोना पर कंट्रोल ही देखा जा रहा है, लेकिन PDF सिस्टम में गड़बड़ी, किसानों की समस्या, बाढ़ से पहले तटबंधों की स्थिति और इन सब के बीच प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में व्यापक घोटाले ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। क्या एक महामारी की आड़ में भ्रष्टाचार का एक नया अध्याय रचा जा रहा है? इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ आज जुड़े हुए हैं वरिष्ठ पत्रकार PRAMOD TIWARI, हमारे साथ CONGRESS प्रवक्ता DULU AHMED जुड़े हुए हैं, हमारे साथ भाजपा नेता RAJKUMAR TIWARI जुड़े हुए हैं और हम अपने पूर्वोत्तर भारत के हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट के साथ भी जुड़ने की कोशिश करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई एक नए भ्रष्टाचार, एक नए भ्रष्टाचार के गाथा को लिखा जा रहा है। पिछले 42 दिनों से लॉकडाउन जारी है और इन दिनों हमारे पास जो तथ्य आए, हमने जो अपने टीवी चैनल के माध्यम से आपको दिखाया, वो कतई सुखद नहीं रहा। राज, प्रमोद जी से मैं शुरू करना चाहता हूँ। 42 दिन हो चुके हैं लॉकडाउन के और आज भी मैं यही बात कहना पड़ रहा है कि जो गरीब तबके के लब है, लोग हैं, जो नीडी पीपल है, उन तो सरकारी सहायता नहीं पहुंच पा रही है। क्या कहेंगे?
हाँ, कई ऐसा तबके भी हैं जिनके पास सरकारी सहायता नहीं पहुंच पा रही है और ऐसा लग रहा है कि सरकार का जो एक एटीट्यूड है, स्टबर्न एटीट्यूड है, जिद्दी किस्म का एटीट्यूड है। आ, मुझे नहीं पता कि सरकार को, राज्य सरकारों को और केंद्र सरकारों को किस तरह के नौकरशाह उनको आ, ये अर्थनीति और इस तरह के जो सामाजिक जो सुरक्षा की जो बातें हैं उन पर सलाह देते हैं। पर अर्थ पहले दिन से ही ऐसा हो रहा है कि जिनके पास PDF या बीपीएल का कार्ड है उनमें से कुछ लोगों को ज़रूर सरकार की सहायता राशि मिल रही है, पर देश में एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो अपनी सरजमी से दूर दूसरे राज्यों में जाकर काम करता है, जिन्हें हम प्रवासी मजदूर या प्रवासी लोग कहते हैं। उन प्रवासियों के पास में, उनकी प्रवास भूमि में किसी तरह का बीपीएल या राशन कार्ड आमतौर पर नहीं होता है। उन लोगों के पास पहली बात तो है कि सरकारी सहायता नहीं पहुंच पा रही है। दूसरी बात, ASSAM जैसे राज्य में बहुत से ऐसे लोग भी हैं, ASSAM और पूर्वोत्तर की बात अगर करूं, एक मुश्त बात अगर करूं, तो उनके पास भी, बहुतों के पास में बीपीएल कार्ड नहीं है। मैंने पहले भी आपके शो के जरिए कहा कि देशव्यापी सरकार ऐसा कर सकती है कि जिनके पास आधार कार्ड हो और जो लाइन में लगने को तैयार हो, कैमरे के सामने एक्सपोज होने को तैयार हो, उन सभी को आप मुफ्त में जो राशन की योजना है वो राशन दीजिए। ASSAM जैसे राज्य में जहां बीपीएल कार्ड की, जहां आधार कार्ड अभी तक सत्तर फीसदी से ज़्यादा लोगों के पास नहीं है, वहां सरकार एक टेम्प्रोरी अस्थायी कार्ड लोगों को, गरीबों को दे सकती है। जिनके पास वो कार्ड होगा, जो लाइन में लगने को तैयार होंगे, उनको सहायता राशि दी जानी चाहिए।
जब प्रमोद जी, लेकिन हमने अपने शो में ही दिखाया था, ऊपरी ASSAM से लेकर निचले ASSAM तक आ, सरकार सरकार की ओर से जो खाद्य सामग्रियां मुहैया कराया जा रही है उसमें व्यापक घोटाला हुआ। क्या आप ये मानते हैं कि पिछले बयालीस दिनों के अंदर जो सामग्रिक तस्वीर आई है उसमें आपको ऐसा लग रहा है कि भ्रष्टाचार का एक नया अध्याय लिखा जा रहा है?
भ्रष्टाचार तो जिस दिन से लॉकडाउन शुरू हुआ, कई लोगों ने तो इसको एक मौके की तरह भुनाना शुरू कर दिया। उसमें कुछ असाधु किस्म के व्यवसायी भी शामिल है, व्यवसायियों के कई नेता है वो भी शामिल है, और जो अफसरशाही जिनके ऊपर हमेशा भ्रष्टाचार का आरोप लगता रहा है, इस क्राइसिस, इस अनप्रेसिडेंटेड क्राइसिस में भी उसका चरित्र कहीं भी, न केवल ASSAM में, पूरे भारत की अगर बात करें तो कहीं भी बदला सा मुझे तो नज़र नहीं आ रहा है। जैसे नौकरशाही काम करती आई है ऊपर से नीचे तक की, उसी तरह काम कर रही है। गरीबों पर डंडे बरसाए जा रहे हैं और जिन लोगों को चांदी काटनी है वो चांदी काट रहे हैं। यहाँ तक कि यहाँ तक कि गरीबों गरीबों को मिलने वाले राशन में भी, जैसे कि आपके चैनल ने कई बार दिखाया है कि कई जगह अनियमितताएं हैं, गड़बड़ी है, और जिसको हम कह सकते हैं कि अवसरवादिता है, लोग अपने पसंदीदा लोगों को दे रहे हैं। सांप्रदायिकता की बात भी आती है कि एक संप्रदाय के लोगों को दिया जा रहा है, दूसरे संप्रदाय के लोगों को वंचित किया जा रहा है। कहीं पर ये वंचित में विक्टिम, कहीं पर अल्पसंख्यक है, कहीं पर ऐसी भी गाथा सामने आई है कि विक्टिम बहुसंख्यक है। तो ये तो बड़े पैमाने पर चल रहा है पूरे देश में।
जी हाँ, DULU AHMED जुड़े हुए हमारे साथ, CONGRESS के प्रवक्ता है। दुलू, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना ये उन किसानों के लिए है जो मुश्किल में है और केंद्र सरकार ने पहले चरण में कहा था कि छः हज़ार रुपये उनको तीन किस्त में दिए जाएंगे। हालांकि अभी ये खबरें आ रही है कि चौबीस हज़ार रुपये उनको दिए जाएंगे, लेकिन जो पूरे ASSAM से जो खबरें आ रही है वो है कि हिताधिकारी जो है, जो एक्चुअल किसान है उनको नहीं मिल रहा है। पंचायत के थ्रू से ये जो लिस्ट बनता है उसमें ऐसा भी देखा गया है कि एक तो वो गांव के नहीं है, दूसरे वो सरकारी नौकरी भी है। आपके पास क्या तथ्य है, क्या कहेंगे इसको लेके?
देखिए रंजीत जी, बात ऐसा हो गया कि अभी का जो सिचुएशन है, इस सिचुएशन में अभी आप तो बोल रहे हैं छः हज़ार या ये जो प्रधानमंत्री कृषि योजना जो स्कीम है छः हज़ार करके थ्री इंस्टॉलमेंट में दो हज़ार दो हज़ार करके, लेकिन अभी का जो स्थिति है, अभी आप किसी के गरीब किसान का पास जाइए कि ये सरकार का स्कीम है, इसमें आपको इतना मिलेगा, लेकिन आपको इसमें से इतना परसेंटेज काट के मैं आपको दूंगा, आप एग्री है कि नहीं?
जी। जी।
क्योंकि देखिए ये अभी मैं अभी देखिए सरकार किसका है, BJP का है।
ये कौन कर रहे हैं?
ये BJP कर रहा है या CONGRESS कर रहा है या यूडीएफ कर रहा है या एजीपी कर रहा है, इसको इंक्वायरी करने होगा BJP को।
जी।
अभी ब्लेम आ रहा है हर ये सरकार को, ये तो CONGRESS इंक्वायरी नहीं कर सकता है।
मतलब सरकार को इनक्वायरी करना होगा। जी।
मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि BJP का भी कोई कर रहा है या दूसरा कोई भी पार्टी। इस टाइम में, इस हालात में आप किसी भी किसी के पास जाइए कि आपका बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, कोई गरीब किसान के पास जाइए, उसको आप बोलिए कि आपका स्कीम में छः हज़ार आएगा, मेरा खर्चा है, आप उसमें से आप दो हज़ार लीजिए, चार हज़ार मुझे दीजिए, कोई भी ना नहीं करेगा। ये ये करप्शन का लिस्ट तो बढ़ते रहेगा। हाँ, लेकिन इतना अखबार में, ये टीवी में, मीडिया में इतना ये ओपनली आ रहा है कि जिसको मिलना चाहिए नहीं मिल रहा है, जिसको नहीं मिलना चाहिए उस वो लोग को मिल रहा है। तो इतना होने के बाद अभी तक सीएम चीफ मिनिस्टर का एक इंक्वायरी नहीं है। और ये कि गरीब किसानों का जो स्कीम है उसको छोड़ के और आप देखिएगा, और कुछ दिन पहले ये एक हज़ार करके दिया था, वन थाउजेंड करके।
जी, उसमें भी पैसा काट के उनको दिया गया और जी
देखिए पैसा का कोई कोई सेक्रेटरी, पंचायत सेक्रेटरी जेल में भी गया है। तो एक दो को जेल में डालने से नहीं होगा, इसमें पंचायत प्रेसिडेंट भी पंचायत प्रेसिडेंट भी इन्वॉल्व है, क्योंकि मैं गांव से जुड़ा रहता तो मुझे मालूम होता है कि कौन क्या कर रहा है। तो अभी पब्लिक कंप्लेन कर सकता है, लेकिन पब्लिक उसका सोल्यूशन नहीं निकल निकल सकता है। अभी यहाँ पे RAJKUMAR SHARMA जी बैठा हुआ है, अगर मैं बोलूँगा BJP को ज़्यादा खराब करके तो राजकुमार बोलेंगे दुलू CONGRESS है इसलिए दुलू बोल रहा है, लेकिन बात अभी BJP का CONGRESS नहीं आ रहा है। अभी आ रहा है कि गरीब जो ये किसानों का जो योजना का प्रधानमंत्री का जो स्कीम है प्रॉपरली मिले। देखिए स्कीम तो कम आता है और बेनिफिशियरी ज़्यादा होता है, ये तो सबको मालूम है, लेकिन जो भी जितना भी आएगा फर्स्ट फेज में कम से कम प्रॉपर किसानों को मिलना चाहिए।
जी
और जो जो अभी इलीगेशन आया है तुरंत देखिए, ये CORONA VIRUS में तो सरकार काम कर रहा है, ठीक सब बोल रहा है। अभी प्रमोद ने एक बार बोला था कि कोई कोई जगह में ये धर्म का नाम में भी विभाजन हुआ है, ये आप डिनाई नहीं कर सकता है, क्योंकि बहुत जगह से कल
जी, आप धर्म की बात बोल रहे हैं, मैं आपको बोलने का मौका दूंगा। RAJKUMAR SHARMA हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ये सुनकर आपको ज़रूर अच्छा लगेगा राजकुमार जी की रामायण ने पूरे वर्ल्ड में जो रिकॉर्ड कायम किया है दर्शकों के मामले में, सभी रिकॉर्ड पहले के रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया है और कहीं भी कोई आसपास ऐसा सीरियल नहीं है जो रामायण को टक्कर दे सके। तो ये कह सकते हैं कि हमारे मन में आस्था है और जहाँ आस्था होती है वहाँ ईमानदारी की भी बात आती है। लेकिन खबरें जो आ रही है, भाजपा की सरकार है, लेकिन DULU AHMED जैसे कह रहे हैं पंचायत स्तर पर न सिर्फ भाजपा के भाजपा के सदस्य पंचायत में है, इस तरह की धांधली की बात आ रही है। क्या कहेंगे, हम उम्मीद कर सकते हैं कि हमारे देश में धर्म को इतना महत्व दिया जाता है फिर भी भ्रष्टाचार इतने व्यापक पैमाने पर हो रही है, क्या कहेंगे आप?
रंजीत जी, मैं सबसे पहले तो आपको एक बात बता क्लियर कर देना चाहता हूँ। जब आप रेफरेंस दे रहे हैं कि आपको खुशी होगी कि रामायण ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, तो रामायण कोई मेरा सीरियल नहीं है, ना मैं प्रोड्यूसर हूँ उसका, इसलिए मेरे को रामायण सीरियल हो चाहे महाभारत सीरियल हो, ये लोगों की आस्था का प्रतीक है, लोग उसको पसंद करते हैं, लोगों की व्यक्तिगत।
जी हाँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि क्योंकि एक एक राष्ट्र एक धर्म की बात आप कहते हैं,
सुनिए रंजीत जी, नहीं सुन लीजिए, आप जिस एंगल में कहे ना, आप जिस आप नहीं नहीं नहीं, हम एक राष्ट्र की बात करते हैं, एक धर्म की बात नहीं करते, हम एक राष्ट्र की बातें करते हैं, ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो कहीं भी आप इस तरह से यदि बोलेंगे कि भाई रामायण के सीरियल हिट हुई इसलिए आपको खुशी होगी, इसमें नहीं, सुन लीजिए तो रही नहीं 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 रामायण सुने, रामायण नहीं सबने देखा है, वहाँ रामायण को सुने, रामायण को हिंदुओं ने भी देखा है, रामायण को मुसलमानों ने भी देखा है।
ये मैं रेफरेंस में कह रहा हूँ क्योंकि मैं मैं जी हाँ बिल्कुल मैं रेफरेंस में कह रहा हूँ। रामायण मतलब सभी सभी धर्म से परे सभी ने, भारतवासी ने रामायण को देखा, तो मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे देश के लोगों के में आस्था है। आप ये मानते हैं हमारे देश के लोगों में आस्था बहुत ज़्यादा है?
रामायण सीरियल एक ऐसा सीरियल है जहाँ आप, हाँ ठीक है बता रहा हूँ ना मैं,
आप ये मानते हैं कि हमारे देश के लोगों में आस्था बहुत गहरे तक है? जहाँ पे आस्था है वहाँ पे अधर्म या वहाँ पर भ्रष्टाचार क्यों फैल रहा है?
नहीं नहीं अरे कहीं आस्था के साथ में तो सुनिए, धर्म और भ्रष्टाचार का लोगों, जो भ्रष्टाचार का मुद्दा जो आप उठा रहे हैं वो धर्म के साथ कहीं लिंक नहीं है। पहला बात आप सुन लीजिए, रामायण तैंतीस साल पहले भी आई थी, उसके बाद भी लोगों ने भ्रष्टाचार किया। समय समय महाभारत भी आती है, लोग दुलुदा एग्री करेंगे कि बहुत ऐसे लोग हैं जो पांच टाइम नमाज पढ़ते हैं और पांच टाइम संध्या वंदन करते हैं। हिंदुओं में संध्या वंदन होता है और मुसलमानों में नमाज होता है, और आप देखेंगे पांच बार नमाज करते हैं कि तो करप्शन में वो लोग भी इन्वॉल्व होते हैं। तो ये कहीं भ्रष्टाचार एक ऐसा चीज़ है कि जब आदमी का व्यक्तिगत लोभ होता है। क्योंकि आज दुलुदा ने बहुत अच्छी बातें कही कि हम CONGRESS और BJP नहीं करेंगे, इसलिए मैं भी नहीं करना चाहता इसको।
जी।
ये धर्म के साथ में भ्रष्टाचार का कोई लिंक नहीं है। भ्रष्टाचार आदमी के व्यक्तिगत जीवन में आता है, वो न कोई हिंदुओं में भ्रष्टाचार, हिंदुओं में भी बहुत ऐसे लोग हैं जो करप्ट हैं और अन्य धर्मों में भी बहुत लोग हैं, क्रिश्चियन में भी करप्ट मिलेंगे, सारे धर्मों में मिलेंगे, सभी संप्रदाय में करप्ट लोग मिलेंगे।
अन्य धर्मों में भी है। जी हाँ, बिल्कुल, सभी संप्रदाय में है। लेकिन जब हम भार, समग्र भारतवासी की बात कहते हैं तो आस्था सब धर्म का अपना अपना स्थान पे सही है, फिर भी भ्रष्टाचार है, इस बात पे मैं बात कर रहा हूँ।
मैं, मैं सुनिए, अभी सब सुनिए आप रंजीत जी, एक आप एक रंजीत जी सुनिए, इस देश में धर्म को लेके सबकी अपनी अपनी मान्यताएं हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ, जो व्यक्ति पांच टाइम संध्या वंदन भी करता है और जो मुसलमान व्यक्ति पांच टाइम नमाज भी पढ़ता है, उसके बाद भी उसमें पता चलेगा करप्ट है। तो धर्म के साथ आप करप्शन को मत जोड़िए। करप्शन एक अलग मुद्दा है, गलत है। और स्पेशली स्पेशली आज के दिन में जो घटना दुलुदा बता रहे हैं, जो मुद्दा आप बनाए हैं, आज के दिन में जब पूरा देश जहां गरीब आदमी क्राइसिस में जी रहा है और आज के दिन में लोगों की एक सेवा भावना है, किसी भी धर्म के लोग हो, चाहे इस्लाम वाले हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, सब अपने अपने स्तर में आ, समाज की सेवा में आगे बढ़ रहे हैं।
जी हाँ, करप्शन अलग मुद्दा है, आप इसी पे फोकस कीजिए।
कोई खाना पहुंचा रहा है, कोई राशन पहुंचा रहा है। उस समय में यदि कोई व्यक्ति इस तरह की जो हरकतें कर रहा है, इससे घिनौना काम मेरे नज़र में और कुछ नहीं हो सकता, चाहे वो BJP का कार्यकर्ता हो, चाहे वो CONGRESS का कार्यकर्ता हो, चाहे वो एयूडीएफ का कार्यकर्ता हो।
जी। कोई नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल। जी।
आज हमें ज़रूरी है, जब हमारे मंत्री HIMANTA BISWA SARMA ने जब कहा था कि जो सरकारी एम्प्लॉई है वो जब सैलरी मिलते तो अपने कम से कम आसपास के पांच लोगों को मदद करे।
खिलाए।
एक लोगों का एक अप्रोच था कि भाई हम लोगों को ऐसी क्राइसिस के समय में मदद करना चाहिए।
जी हाँ, ओ कर
और जो धार्मिक एंगल देखे भाई माइनॉरिटीज़ कहीं विक्टिम हुई है, कहीं मेजोरिटीज़ विक्टिम हुई है, ये आज की सिचुएशन के हिसाब से कोरोना से जब जंग लड़ रहे हैं हम लोग, और जहां हर व्यक्ति अपने स्तर में समस्या भोग रहा है, उस समय में तो कोई आदमी, कोई भी व्यक्ति हो, चाहे पंचायत का अध्यक्ष हो, चाहे पंचायत का सचिव हो, इस तरह की जो हरकतें करता है वो बहुत घिनौना है और मैं
निंदनीय है।
मेरे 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 ख्याल में
जी हाँ।
निंदनीय है।
मे, मेरे ख्याल में
मैं दूसरी बात और बोल दूं, आपने जो प्रधानमंत्री किसान योजना का जो मुद्दा उठाया है, देखिए ये लिस्ट दो साल तीन साल पहले बनी हुई लिस्टें हैं, ठीक है, कोई अभी कोरोना के लिए अलग से लिस्ट तैयार नहीं हुई है।
जी। जी।
ये गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स में जो किसानों ने जो रजिस्ट्रेशन करवाया था, दुलता मेरे को बोल लेने दीजिए, किसानों ने जो रजिस्ट्रेशन करवाया था, तो क्योंकि पिछले साल भी छः हज़ार रुपये करके उनके अकाउंट्स में गए हैं बैंक में। इस बार क्या ऐसा हुआ कि इतने मेरे को लगता है कि बहुत ज़्यादा भी SCAM बोल के हम बोले उसको SCAM बोले तो SCAM तो जब सरकारी तंत्र इन्वॉल्व होता है तब होता है। कोई आदमी व्यक्तिगत स्तर में, जैसे टीवी News में भी आया था और आपके पेपर में भी आया है कि कुछ पंचायत अध्यक्ष व्यक्तिगत स्तर में छः हज़ार रुपये उठाते हैं और साढ़े चार हज़ार खुद रख लेते हैं, पंद्रह सौ उसको पकड़ा देते हैं। गलत है, घिनौना काम है। सरकार इसके ऊपर में जरूर ठोस निर्णय लेना चाहिए और जो इस तरह के लोग हैं उन्हें इमीडिएटली खिलाफ, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
जी हाँ, उनके खिलाफ कार्रवाई कार्रवाई होनी चाहिए। इसी में इसमें कोई पार्टी या धर्म नहीं देख।
इमीडिएटली,
जी हाँ, बिल्कुल
नहीं रंजीत
मैं बोलता इमीडिएटली कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। ये
रंजीत जी, मैं वो RAJKUMar SHARMA जी का बात में मैं सिर्फ दो मिनट का एक बात बोल रहा हूँ। जैसे देखिए हम लोग अभी स्टूडियो में आए हैं, ये शो चल रहा है, पब्लिक देख रहा है, तो बाद में निकल जाने के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा किसी को मालूम नहीं।
जी दुलू, मैं आपको थोड़ी देर के लिए रुकता हूँ।
मैं
शो में हम इसलिए चर्चा करते हैं क्योंकि सरकार तक ये बात पहुंचे और जो लोग देख रहे हैं उनमें जागरूकता है।
उस उस उसी रिलेटेड में बोल रहा हूँ बात। अभी जो ये आपका राजकुमार जी बोल रहा था कि लिस्ट पुराना है, लिस्ट पुराना नया इसमें मुद्दा इसमें नहीं है। लिस्ट अभी इस टाइम में करप्शन हुआ है। मैं एक बात बोलता हूँ कि को मैं थोड़ा देर
जी बिल्कुल।
नहीं, मैं स्वीकार कर रहा हूँ आपकी बात।
पहले मैं थोड़ा देर पहले मैंने क्या बोला था, को पार्टी बोल के नहीं है, जिसने भी किया है उसको एक्शन लेना चाहिए। हाँ, मैं आपको देखिए, आप एक BJP का राज्यिक आप ट्रेजर है, आप एक सीनियर लीडर है।
यस, मैं वही बोला।
आज मैं शो का जरिए आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा, अभी यहाँ पे प्रमोद जी भी बैठा हो, प्रमोद जी तो न्यूट्रल आदमी है सर, ये प्रमोद जी तो मीडिया से रिलेटेड है, प्रमोद जी तो कोई पार्टी से नहीं है। अगर मैं एक लिस्ट, उसमें किसका नाम आएगा नहीं आएगा, कौन पार्टी का है, ये नहीं, ये मत देखना है। अगर मैं पब्लिक कर दूंगा तो आप क्या करेंगे, सरकार को आप क्या रिक्वेस्ट देंगे, ये बताइए।
देखिए, आपको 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 जानकारी है कि कुछ लोगों, कुछ ऐसे भी केस हुए जहां जब पता चला तो सरकार ने अरेस्ट भी किया है।
नहीं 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 मैं राजकुमार जी नहीं, मैं मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं मैं क्या बोल रहा हूँ, उसमें कोई मैं पार्टी का आपको सिर्फ BJP या एजीपी नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक नाम लूंगा, कौन सा कौन सा कौन सा, देखिए इसकी जो ये घोटाला करता है वो घोटाला वो गरीब लोग नहीं करता है, जो डिस्ट्रीब्यूट करता है वो लोग घोटाला करता है। अगर एक लिस्ट पब्लिश हो गया, आप लोग इंक्वायरी दीजिए, इंक्वायरी देने के बाद उसमें को, को, कौन सा पार्टी का भी आएगा, आप लोग आप क्या मतलब
देखिए
जी, वो राजकुमार जी मान ही रहे हैं, इंक्वायरी होना
सरकार, हाँ
सुनिए, आपको दादा, आपको दुलूदा आपको
चाहिए, उन्होंने
यहाँ
माल,
कह दिया है।
आके हम लोग बैठ के चला गया, फिर कोई
सुनिए
देखिए
सॉल्यूशन नहीं है।
दुलूदा, दुल, नहीं नहीं रंजीत जी, दुलूदा मैं
इस पे इस पे और मैं एक मिनट इस पे मैं और
मैं मैं एक एग्जाम मैं
आपको एक बात बता दूं, दुलूदा
फोकस कर रहा हूँ।
मैं एक एग्जांपल देता
ये जो
मैं आपको एक बात
हूँ,
ये जो योजना
बता दूं,
मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मैं
प्रधानमंत्री के नाम पर जो
सोशल मीडिया के केस में,
देखिए,
योजना है उस पर भी घोटाला हो रहा है।
सोशल मीडिया के केस में हमारे BJP के
हमारे साथ सीधे
नहीं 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 नहीं
कार्यकर्ता भी अरेस्ट हुए हैं।
ईटानगर से हमारे साथ जुड़ रही है इंदु चुकू।
नहीं मैं आपको बोल रहा हूँ,
इंदु, प्रधानमंत्री किसान किसान सम्मान निधि योजना जो है एक स्कीम है, वो फार्मर्स के लिए है। ASSAM में उसमें बहुत बड़ा घोटाला का बात सामने आया है, वहाँ पे कैसी स्थिति है, क्या तथ्य है आपके पास?
रंजीत, अगर आप दोबारा क्वेश्चन पूछेंगे तो।
जी हाँ, हम आज चर्चा कर रहे हैं भ्रष्टाचार को लेकर। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना ये एक स्कीम है गवर्नमेंट का, जो फार्मर्स को सिक्स थाउजेंड रुपीज़ देते हैं थ्री स्टेजेस में। ASSAM में बहुत सारा इसमें भ्रष्टाचार हुआ है, आपके वहाँ पे क्या ऐसा कोई तथ्य सामने आया है?
अ, जी बिल्कुल अ, ये एक तो स्कीम है अ, तो अभी तक ऐसा कुछ हमें ऑफिशियली रिपोर्ट नहीं आया है, तो इसके बारे में मैं कुछ ज़्यादा नहीं बता पाऊँगी आपको। अ, लेकिन बहुत सारे इनिशिएटिव इवन अभी भी कर रहे हैं फार्मर्स को लेके और गरीबों के लेके भी अ, ARUNACHAL PRADESH की जो सरकार है वो काफ़ी कर रहे हैं, तो लाइमलाइट में अभी नहीं आया है ये सब। अ, तो अ- अभी तक ऐसा कुछ हमें खबर नहीं मिला है।
ठीक है, ठीक है इंदु, आप मुझे ये बताइए कि आपका ARUNACHAL PRADESH गवर्नमेंट जो वहाँ के फार्मर्स के लिए जो स्कीम लाती है, क्या आप मानती है या आप जब फील्ड में जाती है किसानों से बात करती है, आपको लगता है उनको पूरा बेनिफिट उसका मिल रहा है ग्राउंड लेवल पे?
देखो, ग्राउंड लेवल में हर जगह पे अ, तो इम्प्लीमेंटेशन काफ़ी ख़राब होते हैं, क्योंकि सिर्फ ये फार्मर्स का रिलेटेड नहीं है रंजीत, लेकिन हर जगह पे बहुत सारे स्कीम्स सेंटर सेंट्रल गवर्नमेंट से आता है, बहुत अच्छी अच्छी स्कीम्स आते हैं और प्रमोट भी ज़्यादा करते हैं, हर एक बड़े जो प्रोग्राम में करते हैं। लेकिन जब ग्राउंड में हम जाते हैं तो बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होता है। बात सिर्फ अ, किसानों या एग्रीकल्चर सेक्टर में नहीं है, लेकिन ऐसा बहुत सारे स्कीम्स है, ऐसा बहुत सारा स्कीम्स है जो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाते। लेकिन आजकल हम लोग देखने को मिल रहे हैं, इवन सबको बेनिफिट नहीं मिलने से भी कुछ कुछ लोगों को एंटरप्रेन्योर्स आ रहे हैं और जितने भी जो विलेजर्स है उनका जो ज़्यादातर जो फार्मिंग एक्टिविटी है, जो अ, जो लैंड है, तो ज़्यादातर उन लोगों को भी कुछ बेनिफिट मिलते हैं, स्कीम्स मिलते हैं, सब्सिडीज सब्सिडाइज वे सब्सिडी भी मिलते हैं। क्योंकि ये COVID19 पैंडेमिक में भी लोकल जब ASSAM से बा- बाहर राज्य से जब सब्जियाँ आने के लिए बंद हो गया था, तो वैसे ही लोकल वेंडर्स को ही अपॉर्चुनिटी दिया था, तो उन लोगों उन लोगों को भी पहले, बहुत पहले उन लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी मिला उगाने के लिए कुछ, तो वो सब्सिडी को लेके ही वो लोग अपना सेटअप करके, तो उसमें से ही गवर्नमेंट यूटिलाइज करता है और उन लोगों को भी एक बढ़ावा दिया। तो काफ़ी तादाद में अ, ये हो भी रहे प्रैक्टिस।
इंदु हमारे साथ, इंदु हमारे साथ हमारे साथ ASSAM CONGRESS के प्रवक्ता स्पोक्स पर्सन DULU AHMED है।
जी।
उन्होंने बताया कि गवर्नमेंट स्कीम जब गरीबों तक मतलब ग्राउंड लेवल तक जाती है, बेनिफिशियरी जो होते हैं उन तक पहुंचती है, अगर दस हज़ार का स्कीम है तो उनको पूरा पैसा नहीं मिल पाता है, जो, जो, जो पैसा उनको मिलना चाहिए उसमें से भी पैसा कम करके दिया जाता है। ऐसी भी कोई शिकायत है आपके पास? स्कीम टेन थाउजेंड
सब्सिडी के अगर बात कहेंगे तो हाँ, कुछ कुछ जगह में जैसे कि एग्जैक्टली जी रंजीत, एग्जैक्टली वो पर्टिकुलरली स्कीम पे मुझे इतना आइडिया नहीं है, लेकिन हाँ अ, ऐसे जैसे कि जैसे कि मैंने कहा COVID19 पेंडेमिक में भी बहुत सारे लोगों का ये भी इशू था कि अकाउंट्स में नहीं मिलके, अकाउंट्स में लेबर यूनियन का जब बात कहेंगे, अकाउंट्स में नहीं मिलके कैश में भी दे रहा था, तो उसमें बहुत सारे इश्यूज भी आया कि एक ट्रांसपेरेंट नहीं होता है। तो उसमें एक सवाल भी आता है कि अगर अकाउंट में डीबीटी करके डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र नहीं करके ऐसे ही कैश में देने से एक बड़ा सवाल भी आता है। तो ये सब इश्यूज भी थे। तो उन लोगों का भी ये कहना था कि आ, ये टेली करने के लिए और डेटा मिलाने के लिए लोगों को आइडेंटिफाई करने के लिए भी काफ़ी तकलीफ होता है बैंक अकाउंट को जोड़ने के लिए। तो ये सब आ, ये सब इश्यूज़ को उन लोग ने कहा और बताया। तो आ, तो ऐसे करके कैश बेनिफिट देते हैं और डायरेक्टली डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र नहीं कर पाते। तो ये सब इश्यूज भी आते हैं रंजीत।
जी हाँ इंदु इंदु मैं जानता हूँ आप व्यस्त है, आपको और प्रोग्राम्स में भी जाना है। मैं आखिरी सवाल करना चाहता हूँ, बांदरदेवा में आज सीएम गए थे तो उसके बारे में हमें दर्शकों को थोड़ा बता दीजिए, फिर आपसे विदा लेंगे।
जी बिल्कुल, आज आज सुबह ही एक मेडन विजिट, एक सरप्राइज विजिट किया हमारे मुख्यमंत्री पेमा खांडू और उनके साथ हमारे स्टेट के राज्य के जो चीफ सेक्रेटरी है नरेश कुमार और कुछ ऑफिशियल्स भी आए और सरप्राइज विजिट किया क्वारंटाइन सेंटर पीटीसी बंदरदेवा में। तो उसमें एक्चुअली कुछ दिन पहले एक वायरल मैसेज, एक पोस्ट वायरल हुआ था सोशल मीडिया में, काफ़ी चर्चा हुआ। तो लोगों ने भी बहुत आवाज़ उठाया कि वहाँ पे जो क्वारंटाइन सेंटर डेजिग्नेटेड पीटीसी में है तो उसका फैसिलिटी अच्छा नहीं है, स्पेशली वो जो रहने का बॉयज़ के जो जो हॉस्टल है वहाँ पे बॉयज़ के जो लड़कों के जो रहने का जगह है वो काफ़ी बुरा कंडीशन में है और उसमें जो वॉशरूम के फैसिलिटी भी ख़राब है। तो उसको ही नज़र नज़र रखते हुए मुख्यमंत्री आए और उनके जितने वहाँ पे क्वारंटाइन में रहने वाले कुछ स्टूडेंट्स को, लोगों को बातचीत किया और उन लोगों का भी परेशानी को जाना और एश्योर किया कि हम इसको देखभाल करेंगे। क्योंकि उन लोगों का ये कहना है कि जितने जो ग्रीन जोन, रेड ऑरेंज जोन से आने वाला भी उन लोगों के साथ मिक्स होते हैं तो क्या फ़ायदा इतना दिन रह के क्वारंटाइन में यहाँ सेफ्टी रहना, तो एक दिन में बहुत सारे रिस्क उठाने पड़ता। तो उन लोग ने भी ये कहा कि जितना हो सके वहाँ बहुत सारा नंबर्स में रह रहे, तो एक ही रूम में बहुत सारे लोग रहे, तो उन लोग का भी बहुत काफ़ी इश्यूज़ को सुना और गंदे जो वॉशरूम से फैसिलिटी, सैनिटेशन फैसिलिटी का भी ख़राब जो लूप होल्स को बताया, तो गवर्नमेंट ने भी अपना एश्योरेंस दिया। रंजीत।
जी हाँ बिल्कुल, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इंदु। प्रमोद जी, इंदु चुकू थी हमारी ईटानगर की संवाददाता, वो भी मान रही थी ग्राउंड लेवल पे बेनिफिशियरी को उतना फ़ायदा नहीं पहुंच रहा है और इस कोरोना महामारी के इस बड़े संकट के समय भी बांदरदेवा जो मेन एंट्री गेट है वहाँ में व्यवस्थाएं जो है सही नहीं है। खुद बता रही थी कि मुख्यमंत्री ने वहाँ जाके जो शौचालय की व्यवस्था है या खान पान को लेकर भी वहाँ से कई शिकायतें आ गई थी। इस महामारी के समय में भी सरकारें सचेत नहीं हो रही है। ASSAM सरकार की अगर मैं बात करूं, तो पूर्वोत्तर के अधिकतर राज्यों के जो स्वास्थ्य विभाग है वो अच्छा काम कर रही है, लेकिन इस तरह की बातें जो आ रही है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, तीन अलग अलग बातें मैं कहूँगा जो अलग अलग संदर्भ की है। सबसे पहले तो आपने जो फैसिलिटीज़ की बात की है, क्वारंटाइन सेंटर्स को लेकर इस तरह की बातें प्राय उठती है कि वहाँ पर सुविधाएँ सही नहीं हैं।
जी।
कुछ बातें सच्ची भी है, पर मैं समझता हूँ कि अधिकतर बातें उतनी सही नहीं है। क्वारंटाइन सेंटर्स में सभी राज्यों की सरकारें पूर्वोत्तर की लोगों को अच्छा फूड देने के लिए, अच्छी सुविधाएं देने के लिए प्रयास कर रही है। हमारे ASSAM में भी कई सेंटर्स बने हैं, कोकराझार में है, तेजपुर में है, GUWAHATI सरुसजाई में है, नौगांव में है, सिलचर में है। इसके बावजूद अगर कोई बंदा वहाँ नहीं रहना चाहता तो मैंने पहले भी आपके चैनल के मार्फत सरकार से अपील की थी कि ऐसे लोगों के लिए पैड क्वारंटीन की व्यवस्था की जा सकती है। हमारी एविएशन इंडस्ट्री बंद होने से, टूरिज़्म सेक्टर पूरी तरह बंद होने से हमारे जो होटल्स हैं वो बहुत ही बुरी स्थिति से गुजर रहे हैं। जो लोग पे करने में सक्षम हैं, जिन्हें सरकारी सुविधाओं पर भरोसा नहीं या जो सरकारी सुविधाओं को नहीं लेना चाहते हैं, वो लोग पेड क्वारंटीन्स में जाए, होटलों में जाके रहें। होटलों का सरकार चार्ट दे सकती है, जिसका जो बजट होगा उसी तरह की होटल में रहकर क्वारंटीन कर सकता है। तो क्वारंटीन सेंटर में ये असुविधा वाली बातें जो है वो प्राय वैसे लोग उठाते हैं जो सक्षम हैं। दूसरी बात, आपने राजकुमार जी से एक सवाल किया था राम और रामायण को लेकर।
जी हाँ, बिल्कुल।
हाँ, तो मैं राम के बारे में राम धर्मेतर है भारत में, वो धर्म से ऊपर है।
जी हाँ।
राम हमारे राष्ट्र नायक है, वो किसी एक धर्म या किसी एक समुदाय विशेष की बपोती नहीं है, वो पूरे देश के राष्ट्र पुरुष है और इसीलिए पूरे देश की आस्था उनके साथ जुड़ी हुई है। पर राम के साथ में भ्रष्टाचार को लेकर जो बात हुई थी तो उसमें मैं एक दूसरी बात कहना चाहूँगा, न केवल ASSAM बल्कि पूरे देश में भ्रष्टाचार आज हमारा राजधर्म बन चुका है। It's it has become way of life in our country. Corona महामारी एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज साबित हो सकती है अगर इस महामारी के वक्त सरकारें अपने तंत्र को दुरुस्त करने की ठान लें। जैसे कि राजकुमार जी ने एक बहुत अच्छी बात कही कि ये किसानों को पैसे दिए जाने वाली बात तो कई दिनों से चल रही है, पर अब चूंकि कोरोना महामारी का संकट आ गया है, बेनिफिशियरी लोग चीज़ों को एक्सपोज करने में लगे हैं, तो इस मौके का फ़ायदा न केवल भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकारें जो है जहाँ जहाँ की इस तरह की बातें आ रही है, सरकारें इस फ़ायदा उठाकर अपने तंत्र को दुरुस्त कर सकती है। धर्म की बात एक बात और कह दूं, भ्रष्टाचार और धर्म को जब जोड़ा था, ईश्वर की या मेरी अपनी व्यक्तिगत धारणा कि ईश्वर की पूरी की पूरी अवधारणा ही भय के ऊपर टिकी हुई है और भय जहां होगा वहां भ्रष्टाचार किस रास्ते से प्रवेश कर जाता है, कभी किसी और शो में विस्तार से इसके ऊपर चर्चा करेंगे।
जी हाँ, बिल्कुल। जी हाँ, अब भ्रष्टाचार पर हम आगे भी चर्चा करेंगे और आर्थिक स्थिति को कैसे दुरुस्त किया जाए इस पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन कार्यक्रम में इस वक्त हम एक ब्रेक के लिए रुकेंगे।
ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका स्वागत है। ब्रेक में जाने से पहले वरिष्ठ पत्रकार PRAMOD TIWARI जी ने एक सुझाव दिया था कि पेड क्वारंटीन की व्यवस्था की जा सकती है, क्योंकि हमारा जो होटल है इन ये सब बंद पड़े हुए हैं, तो अगर पैसा दे के उनको अधिक सुविधाएं ऐसे लोगों को दी जाए तो आर्थिक स्थिति भी सुधरेगी और बेहतर स्थिति होगी और लोगों को भी सहूलियत होगी, क्योंकि निश्चित तौर पर लोग सुविधाएं चाहते हैं और उसके लिए खर्च करने के लिए तैयार है। और खर्च का जहां तक मामला है तो हमने देखा कि शराब, विदेशी शराब पर 50 से 70 प्रतिशत भी कीमतें बढ़ाई गई, उसके बावजूद भी लोग सुबह से ही क्यू में खड़े थे। तो जहाँ तक पैसा खर्च करने की बात है, जिनके पास पैसा है वो तो खर्च करेंगे ही, तो ऐसे में अगर ऐसे पैसे वाले लोगों को क्वारंटीन किया जाता है, उनके लिए अच्छी होटल्स जो है उसकी सुविधा भी उपलब्ध करा सकते हैं।
रंजीत रंजीत जी, अपने ASSAM सरकार ने निर्णय लिया है और कुछ होटलों से बात भी हुई, जो मेरी आज की जो ताज़ा जानकारी है, तो होटलों से बात भी हुई है और एक रेट चार्ट भी बना है।
राजकुमार जी क्या कहेंगे इसमें? जी।
और मेरी जो जानकारी में जैसे जब लोग आ रहे हैं तो उनको पूछा जाता है कि आप कहाँ रुकोगे, तो होटल का एक लिस्ट चार्ट बनी हुई है।
जी।
आ, मेरे हाथ में नहीं है, आ, तो किंतु ASSAM सरकार ने ये निर्णय ले लिया कि जो अफोर्ड कर सकते हैं तो वो होटल में रहना चाहिए तो होटल में रह सकते हैं।
जी। जी।
उसके लिए होटल वाले को उनको डायरेक्टली पे करना पड़ेगा। तो उससे क्या कि होटल इंडस्ट्री को जैसे प्रमोद जी ने सुझाव दिया था, वो होटल इंडस्ट्री को एक बिजनेस में मिलेगा, उनमें काम करने वाले लोग हैं उनको काम भी मिलेगा।
बूस्ट मिलेगा।
जी।
और जो जैसी सुविधा चाहते हैं, किसी को ताज में रुकना है, किसी को रेडिसन में रुकना है, तो मेरी जो जानकारी में कि हज़ार रुपये से लेके पाँच या छः हज़ार रुपये तक की रेट फाइनल हुई अलग अलग होटलों के साथ में, तो हर स्तर के होटलों के साथ इन्होंने फाइनल किया है।
जी।
ये जस्ट जानकारी के लिए बता रहा हूँ मैं।
जी हाँ, तो दर्शकों के लिए एक नई सूचना भी है। आ, सरकार आधिकारिक तौर पर इसकी घोषणा बहुत जल्द कर देगी। अगर आप क्वारंटीन सेंटर में नहीं रहना चाहते तो पेड क्वारंटीन सेंटर होटल है, होटल में आप रह सकते हैं। इसकी एक चार्ट बहुत जल्द आपके सामने आ जाएगी। DULU AHMED, आ,
देखिए, आपका अभी जो राजकुमार जी ने एक बात बता रहा था कि होटल, होटल का एक सरकार साथ बना रहा है कि उसको बाहर से जो आएगा, जिस कैटेगरी वाइज जो हायर कैटेगरी होगा उसको हायर कैटेगरी में, जो लो,
जी।
खुद अपना पैसे से रहना पड़ेगा।
हाँ, लेकिन अभी तक देखिए मेरा, मेरा भी एक होटल है और प्रमोद राव का भी शायद होटल है, तो अभी तक किसी का पास कोई प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो मैं इसमें नहीं जाऊंगा। अगर ऐसा इस टाइप का पॉलिसी लिया तो उसको पब्लिश कर देना चाहिए, ताकि क्या होता है ये स्टूडियो में बात करके हम लोग चला जाएंगे, ये, ये नहीं होना चाहिए।
हाँ।
हाँ, उसको पब्लिश करने से क्या होगा, अभी मैं मेरा होटल का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आज दो महीना से बंद है और वो छः महीना बंद रहेगा, उसमें कस्टमर आएगा भी नहीं।
दादा, मैंने सुना आज की जानकारी है, देखिए मैं बहुत डिटेल्स में नहीं।
अगर नहीं, मेरे नहीं, मैं वही मैं, मैं आपको अगेंस्ट में नहीं बोल रहा हूँ कि कम से कम मीडिया में एक, एक महीना बाद दीजिए, दस दिन बाद दीजिए, आप लोग कम से कम एक मैसेज दे दीजिए, क्योंकि अभी होटल बिजनेस बहुत खराब तरफ चल रहा है।
जी।
ठीक है, आप लोग एक मैसेज दे दीजिए कि
सर, मैं दुलुदा, मैं दुलुदा आपको बता दूं, हमारे ASSAM के मुख्यमंत्री, ASSAM के स्वास्थ्य मंत्री दोनों ने इस बारे में मेरा, मेरा व्यक्तिगत डिस्कशन के बाद बता रहा हूँ, ये चर्चा हुई थी और उसी समय निष्कर्ष निकला था। उन्होंने भी कहा था कि हाँ होटल का बिजनेस मिलेगा। अब क्या है कि
आप इस टाइप आप इस इसमें मत सोचिए कि दुलू का होटल है इसलिए दुलू कुछ बोल रहा है, इसमें मत जाइए।
नहीं नहीं, अरे नहीं नहीं दादा सुनिए, ऐसा नहीं है, लोगों को
हाँ और
जी, चर्चा तो हुई थी
चर्चा चर्चा हुई
हाँ
मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री के साथ उनकी
है।
उसको पब्लिश करना
और
चर्चा हुई थी।
चाहिए,
अभी क्या कि ये क्या है
चर्चा होकर
उसका
सर, कल से
फाइनलाइज करने में एक वक्त लगता है।
उसका ऑपरेशन शायद पंद्रह दिन बाद होगा, अलग
दुलू
नहीं, इस, इसमें
नहीं नहीं,
बात है, लेकिन
इसमें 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 एक बात और भी है,
कल से काम शुरू हुआ है, कल से काम शुरू हुआ है दादा,
हाँ इस उसका ऑपरेशन आप लोग पंद्रह दिन बाद कीजिए,
एक, एक इसमें एक, एक
कल दुलूदा
आफ्टर लॉकडाउन कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि
इसमें
दुलूदा
आप लोग
एक पेंच, इसमें एक पेंच और
सरकार इसमें लगी।
एक
भी है कि पाँच से छः लाख लोगों को ASSAM के बाहर से लाया जाना है।
हाँ कहाँ रखेंगे उसमें?
छः लाख लोगों ने कहा है उनको क्वारंटीन सेंटर में हमारे पास इतनी फैसिलिटीज़ नहीं है, आपको होटलों में रखना पड़ेगा, आपको भवन जो है सार्वजनिक भवन है आपको रिक्विजिशन करने पड़ेंगे।
देखिए सरकार के पास में जैसे आपको बता दूं
तो
आज और देखिए राजकुमार जी, आज कुछ दिन पहले, आज कम से कम एक महीना पहले मैंने एक शो में बोला था, अगर क्वारंटाइन जगह का कुछ प्रॉब्लम होता है तो मैं भी, आप रंजीत जी को मालूम होगा, मैं शो में बोला था लाइव शो में कि मेरा भी हाजू कलिता में मेन रोड का सामने दो बीघा ज़मीन है और मैंने गवर्नमेंट को प्रपोजल भी दिया, गवर्नमेंट से मुझे मेरा पास लेटर भी आ गया, कब लेगा, कैसे लेगा, लेगा कि नहीं लेगा वो तो गवर्नमेंट डिसाइड करेगा। मैंने प्रपोजल दे दिया, मेरा पास गवर्नमेंट से रिप्लाई आ गया।
सर,
तो क्या हो गया, होटल बिजनेस में सिर्फ होटल के लिए बोल नहीं बोल रहा हूँ, आप टूरिज्म सेक्टर में भी जाइए।
सर गवर्नमेंट देखिए सर, गवर्नमेंट हर स्तर में तैयारी करे, मैं आपको तीन स्तर के बता दूं।
हाँ, आप लोग कब एग्जीक्यूट करेंगे उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ, कम से कम आपको मैसेज
नहीं सर, मैं सर मेरा सुन लीजिए सर, मेरा सुन लीजिए सर, गवर्नमेंट अपने स्तर में तैयारी कर रही है। जैसे मैं आपको बता, जैसे GUWAHATI में जितने भवन हैं उसमें काफ़ी भवनों को रिक्विजिशन भी किया गया है, होटलों से भी बात हुई है, सर्विस सजाई भी है, जैसे जैसे रिक्वायरमेंट सर क्या है, कुछ
नहीं, भवन और होटल में डिफरेंस है। भवन रोज नहीं चलता है, लेकिन होटल तो रोज चलता है।
नहीं नहीं भवन सारे यहाँ के जितने भवन आपको बता दूं, जैसे महावीर भवन है, तेरापंथी भवन है, ब्राह्मण भवन है, तो उनमें अभी भी लोग रह रहे हैं, आपको बता दूं।
नहीं, रेल नहीं, मैं क्या बोलूँ, होटल और भवन का आप इसलिए कंपेयर मत कीजिएगा कि होटल का बिजनेस रोज, हाँ तो
नहीं, हर स्तर के लोगों को रोकना पड़ेगा तो सरकार को। कुछ लोग बोलेंगे भाई हमको आपको, हम तो ताज में रुकना चाहते हैं।
अभी अभी देखिए सरकार ने कुछ दिन पहले क्या किया था, जो क्वारंटाइन का जो डॉक्टर होता है देखने के लिए, वो लोग को फाइव स्टार ताज में रख दिया था, अच्छा बात है। तो उसी तरफ से कैटेगरी वाइज आप लोग, मैं अभी भी बोल रहा हूँ, आप लोग कब एग्जीक्यूट कब कीजिएगा वो बात का बात है, लेकिन आप लोग पब्लिश कर दीजिए कि ASSAM में, GUWAHATI में इतना होटल है, ASSAM में इतना होटल है, ये होटल में बाहर से जितना आएगा लोग अभी हम लोग इस होटल में रखेंगे, ये ये कैटेगरी है।
ऑलरेडी प्लान बन गया दादा। सर
दुलू DULU AHMED, ये राजकुमार जी के हाथ में नहीं है कि वो पब्लिश कर दे।
नहीं, राजकुमार जी तो BJP का
निश्चित
सर
एक,
निश्चित तौर पर
नहीं सर, आपको
अब राजकुमार जी तो अपील कर, हाँ पार्टी का नहीं बोल सकते, सरकार को तो BJP,
नहीं, ये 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 पार्टी की ओर से नहीं कर सकते, पार्टी नहीं सरकार करेगी और इसके लिए उन्होंने ये रोड मैप बनाया है
सर सर
हाँ
उन्होंने, तो बहुत जल्द आ जाएगा।
आपको सर आपको आपको एक सेकंड खाली एक सर दुलुदा, हम पार्टी की तरफ से इनिशिएटिव ले सकते हैं।
लेकिन DULU AHMED,
आप ये, मैं अभी आपको एसएमएस दिखाऊंगा, हमने एसएमएस भेजा है कि भाई आप ये लिस्ट को पब्लिश करिए। आपको बता दूं, मैं और PRAMOD TIWARI अभी आ रहे थे तो हमने बात की थी, तो हमने सरकार को मैंने व्यक्तिगत स्तर पर भी रिक्वेस्ट किया कि इस लिस्ट को आप पब्लिश कर दीजिए, क्योंकि कुछ होटल वाले एग्जो कुछ हाई रेट मांग रहे हैं कुछ लोगों से। तो कोशिश कर रहे हैं अपने स्तर में, पार्टी के स्तर में भी, और समाज के नाते में हम लोग सब मिलकर कोशिश करेंगे तो समस्या का निदान होगा।
नहीं, कोई हाई रेट का बात नहीं है, क्योंकि आप लोग twenty percent twenty five percent relief देने से भी कोई सब एग्री हो, लेकिन बंद हो जाएगा इसमें लाइबिलिटीज का सवाल आ जाता है, तो ये स्टाफ का।
सरकार इसमें काम कर रही है। सर आ, मैं आपको मैं मैं आपको मेरा दुलुदा टीवी का मतलब मेरा आपको सुझाव रहेगा जैसे कामरूप डीसी के अंदर में यदि आपकी होटल आती है तो वहाँ आप कांटेक्ट करेंगे तो वो लोग
आप होटल का मालिक का कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन वहाँ पे कामरूप डीसी का अंदर, कामरूप रोड, आप
आपके होटल का मेरे को मालूम नहीं है पर जो कंसर्न डीसी से आपको कंसर्न बात करना।
नहीं, मैं मैं हो, मेरा होटल बोल के नहीं बोल रहा हूँ, कम से कम जनरल एक बात बोल रहा हूँ।
किसी का भी भाई आप किया सर सरकार ने निर्णय लिया इस विषय में।
और, और एक रंजीत जी, और एक अच्छा, इस ये तो होटल वाला बात हो गया। कुछ देर पहले उस उसको भी लाइन को लाना है। कुछ देर पहले आप लोग का ईटानगर का जो हिंदू संवाददाता है उसने एक अच्छा बात बोला था कि कैश में देने से करप्शन होता है।
जी।
देखिए नहीं रंजीत जी, एक
जी।
सर वो वो कुछ यूनियन मैं बता देता हूँ आप गलत समझे वो कुछ यूनियन लेबर्स के पेमेंट की बात कर रहे थे।
राजकुमार सुन लीजिए, आप बात को नहीं सुनते हैं तो नहीं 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 नहीं, कैश कैश सरकार का स्कीम के लिए बोल रहा हूँ।
नहीं नहीं सर, स्कीम की बात की बोल रहे हैं क्योंकि बैंकिंग जी।
आप राजकुमार जी सुन लीजिए मेरा, आप सुन सुनने का कम से कम एक मिनट तो सुन लीजिए आप।
सर वो तो ईटानगर का तो क्या ईटानगर के विषय में मैं आपको कुछ नहीं बोलूँगा।
हाँ, तो क्या हो गया केस का मैं एक एग्जांपल देता हूँ। ये जो एक हज़ार का स्कीम जो ये कोरोना का बीच में जो डिक्लेयर किया था सरकार ने, उसमें एक भयंकर प्रॉब्लम आया है। देखिए मैं मैं तो हर रोज़ जाता हूँ हाजू में, आपको मालूम ही है। तो वहाँ पे क्या हो गया, पैसा डिस्ट्रीब्यूट हो गया, लेकिन सेक्रेटरी का पास अभी तक लिस्ट सबमिट नहीं हुआ है। कोई कोई सेक्रेटरी जेल भी गया है। पहले पैसा डिस्ट्रीब्यूट हो गया, उसमें जब पब्लिक का कंप्लेन आना शुरू हो गया कि इस लिस्ट में कोई अमीर आदमी भी है, कैसे इसका नाम चला गया, तो फिर पंचायत सेक्रेटरी ने वो जो पंचायत का जो प्रेसिडेंट होता है उसका साथ मिल करके लिस्ट को फिर चेंज किया है। तो मेरा मतलब ये था, गवर्नमेंट को एक बात बोलना चाहिए हर पंचायत सेक्रेटरी को कि पहले आप लोग लिस्ट लीजिए, आप लोग वेरीफाई कीजिए, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट कीजिए।
सर देखिए मैं दुलुदा नहीं एक सेकंड दुलुदा मैं आपको
आप लोग पैसा दे दिया। हाँ, एक
DULU AHMED और राजकुमार
एक सेकंड रंजीत नहीं
एक मेरा पे,
जी, दुलू DULU AHMED राजकुमार जी, जहाँ तक लिस्ट की बात है, हमने
मैं एक नहीं एक मिनट बोलने दीजिए मेरे को एक मिनट बोलने दीजिए।
हाँ,
ही चर्चा की थी,
नहीं
दो दो साल नहीं नहीं अभी
लॉकडाउन का पहला
दुलुदा
राजकुमार जी,
चरण दूसरा चरण खत्म होने
मैं
रंजीत जी,
तक लिस्ट बना
मेरे को
राजकुमार जी अभी किस लिए नहीं मानेंगे?
नहीं पाए थे लोग।
मेरे को मेरे को एक बात
नहीं रंजीत जी, राजकुमार जी अभी इसलिए नहीं मानेंगे क्योंकि पंचायत ज्यादा से ज्यादा अलायंस में BJP और एजीपी का है।
नहीं नहीं मैं मान रहा हूँ। सर मैं मान रहा हूँ सर आपकी बात मैं कहाँ ऐसा मैं तो बोला ही हूँ।
हाँ, एक
मैं दूसरी बात बता रहा हूँ आपको जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ दुलुदा जब हम लोग इतना सुंदर चर्चा कर रहे हैं तो बता रहा हूँ क्या होता है कि अभी जैसे सरकार ने कहा कि जो लोग बाहर पढ़ने वाले लोग हैं हम उनको दो हज़ार रुपये करके भेजेंगे ठीक है तो ASSAM सरकार का एक स्कीम था है?
ये मालूम हुआ है, हाँ ये मालूम हुआ है, भेजा बोला है ये।
ठीक है तो लोगों को भेजा गया। अब क्या कि बहुत लोगों ने वहाँ से अपना नंबर रजिस्टर कराया उनके पास कॉल गया। अब उसमें कुछ ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि जो अफोर्ड कर सकते थे लेकिन उन्होंने पैसे ले लिए।
हाँ,
तो सरकार के क्या अब क्या है इमरजेंसी सिचुएशन है देखिए। सबसे बड़ी बात है कि सरकार के पास टाइम बहुत कम है कि भाई हमने निर्णय लिया तो तीन दिन चार दिन में उसको एग्जीक्यूट करना है। अब पहले उनका साढ़े तीन लाख लोगों का इंक्वायरी होगा पचास हज़ार लोगों का इंक्वायरी होगा फिर इंक्वायरी होकर रिपोर्ट जाएगी रिपोर्ट बन के तब तो बहुत समय निकल जाएगा। और तो इसीलिए क्या कि कहीं पाँच सात दस परसेंट लोग बेईमानी करते हैं सर नब्बे परसेंट लोगों को फिर भी मैं बोलता हूँ स्कीम इंप्लीमेंट हो रही है पर दो चार पाँच परसेंट जैसे आपने हाजो का एग्जांपल दिया और भी कई पंचायतों में आपको भी पता है मेरे को भी पता है रंजीत जी पत्रकार इनको भी पता है पाँच परसेंट लोग हैं जो वो मैं नहीं बोलूँगा कौन सी पॉलिटिकल पार्टी के हैं, पाँच परसेंट ऐसे लोग हैं जहाँ ऐसा काम चल रहा है।
तिवारी जी, क्या आप मानते हैं सिर्फ पाँच परसेंट ही हैं ये लोग?
हाँ, इस बात को से तो मैं सहमत हूँ कि दुनिया में आज भी बेईमानों से ज़्यादा संख्या ईमानदारों की है। प्रतिशत तो मुझे नहीं मालूम, <laughs> कभी इस तरह का मैथमेटिक्स मैंने किया नहीं, आ, पर, पर, पर आज भी ईमानदार लोग बेईमानों से ज़्यादा है।
नहीं, मीडिया में जो केसेज आ रहे हैं उसके ऊपर मैं ओपिनियन
आप देखिए सरकारी स्तर पर कोरोना से लड़ने के जो प्रयास हो रहे हैं वो अपनी जगह है, किंतु कई जो व्यक्तिगत स्तर पर, संस्थागत स्तर पर, एनजीओ के स्तर पर कई लोग कोरोना योद्धा की तरह पीड़ित मानवता की सेवा में जुटे हुए हैं। उस फैक्ट को भी हम इनकार नहीं कर सकते हैं। और हमें सकारात्मक, हमें उसको सकारात्मक एक दृष्टिकोण ये भी है कि लगता नहीं था कोरोना महामारी से पहले कि आपदा के समय पर, राष्ट्रीय आपदा, वैश्विक महामारी के समय पर इतने बड़े पैमाने पर, इतनी बड़ी संख्या में, इतने बड़े संसाधनों के साथ व्यक्तिगत स्तर पर, सामाजिक स्तर पर, संस्थागत स्तर पर लोग मानवता की सेवा में उतर आएंगे।
जी हाँ, कल ही हमने उस पर विस्तार से चर्चा की थी।
ये देखकर अपने आप में मन अभिभूत हो जाता है कि आज भी देश में ईमानदारी, समर्पण की भावना, मानवता के प्रति, अपने सरोकारों के, मानवता के जो सरोकार है उनके प्रति संजीदगी रखने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है।
जी हाँ, और जब, जब स, जब कोई पार्टी कहती है कि हम भी यही कर, मानवता की सेवा, आपकी सेवा कर, करेंगे, हमें वोट दीजिए, सरकार बनने के बाद स्थिति क्या होती है उस पर भी थोड़ा बोलिए।
देखिए, राजनीतिक दलों, मैंने तीन अलग-अलग कैटेगरी अभी आपको बताई, व्यक्तिगत व्यक्तिगत स्तर पर, संस्थागत स्तर पर, और कई लोगों ने जो, कुछ लोगों ने अपनी एक टीम बना ली, उस स्तर पर लोग काम कर रहे हैं। मैंने उसमें सरकार का नाम नहीं लिया। शुरू में ये ज़रूर कहा था कि सरकारें अपने स्तर पर काम कर रही हैं, सरकार की अपनी व्यवस्थाएं होती हैं, उसका अपना तंत्र होता है, अपना काम करने का एक स्टाइल होता है। तो हम दोनों को अगर कंपेयर करेंगे तो कंपेरिजन फेयर नहीं होगा,
सरकार का, सरकार का अपना काम करने का स्टाइल होता है।
स्टाइल होता है।
आ, आपने, आप निश्चित तौर पर जामुन का पेड़ कहानी पढ़ी होगी।
हाँ ज़रूर।
जी, तो उस तरह वही आज से 50-60 साल पहले जो व्यवस्था थी, आज भी जहाँ पर इमरजेंसी सर्विस की बात आती है, लोगों तक राहत सामग्री जल्द पहुँचाने की बात आती है, सरकारी पिताशाही में कहीं ना कहीं ये पीड़ित होता है।
नहीं नहीं रंजीत जी, मैं आपकी बात से असहमत हूँ। नहीं रंजीत सुनिए सर, सुनिए, मैं आपको नहीं नहीं रंजीत जी, मैं मैं आज की स्थिति बता दूं, सुनिए, चाहे CONGRESS की सरकार, मैं आपको सुन लीजिए, मैं आपकी बात से असहमत हूँ, चाहे CONGRESS की सरकार राजस्थान में रहे, चाहे दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार रहे, चाहे BJP की सरकार रहे, आज जो कोरोना महामारी को रोकने में सारी सरकारें सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ मिलकर जिस तरह से काम किए, नहीं तो ये क्या महामारी रुकती क्या?
उसके वक्त एनजीओ व्यक्तिगत तौर पर इस पर पहले सहायता मिलती है।
आज राजस्थान का मैं तो भीलवाड़ा मॉडल बताता हूँ, वहाँ भी लोगों को राशन मुहैया CONGRESS की सरकार ने कराया है। दिल्ली की सरकार के बारे में मैं तो अप्रिशिएट करना चाहूँगा आपके माध्यम से, और हमारे जहाँ BJP रूलिंग गवर्नमेंट है वहाँ भी काम हुआ है।
जी हाँ, जो अच्छा काम करते हैं उसका अप्रिसिएशन होना ही चाहिए।
तो अभी आप यदि ये कहना चाहते हैं कि सारी सरकारों का यही तरीका, इस बार कम से कम कोरोना महामारी के समय में सारी सरकारों को सारी सरकारों ने सकारात्मक रवैया अपनाया एक
सकारात्मक रवैया रखना चाहिए हमें।
बिल्कुल रखा है,
स्टेट को छोड़ के। मैं एक स्टेट का नाम नहीं लेना चाहूँ, बाकी चाहे CONGRESS रूलिंग गवर्नमेंट रही हो, चाहे आम आदमी पार्टी की सरकार रही हो, चाहे BJP की सरकार रही हो, सब देखिए सबने इस चीज़ को अप्रिशिएट किया कि सेंट्रल गवर्नमेंट मोदी जी के साथ मिलके, चाहे गहलोत जी हो चाहे कोई भी, मैं राजनीति नहीं करना चाहता, मैं अप्रिशिएट करना चाहता हूँ।
नहीं, मैं बता देता हूँ, पश्चिम बंगाल को छोड़कर, क्योंकि पश्चिम बंगाल का नाम ये नहीं ले रहे हैं, मैं बताता हूँ, पर पश्चिम बंगाल के साथ समस्या ये है, पश्चिम पश्चिम बंगाल के साथ समस्या ये है,
ये मत बोलिए कि पचास साल के धर्रे में हम काम कर रहे हैं। ये ऐसी जिस महामारी को अमेरिका कंट्रोल नहीं कर पाई, आज हमारी स्टेट गवर्नमेंट चाहे कहीं की भी हो, दुलुदा चाहे CONGRESS की रही हो, चाहे BJP की रही, चाहे आम आदमी, हमारी सरकारों ने सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ मिलके इस महामारी को आज यदि पैंतालीस हजार के भीतर रोक के रखा है तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट आपको बता दूं।
बिल्कुल।
पश्चिम बंगाल का आपने नाम नहीं लिया, मैं दो बातें बता देता हूँ कि 35 वर्षों तक वहाँ कम्युनिस्टों की सरकार रही, 12 वर्षों से वहाँ ममता बनर्जी तृणमूल CONGRESS वहाँ सरकार चला रही है। इन 35 और 12 सैंतालीस वर्षों में, आज़ादी तिहत्तर चौहत्तर वर्षों में, सैंतालीस वर्षों में पश्चिम बंगाल की सरकारों का रवैया इस तरह का रहा कि जैसे लगता है कि उन्हें देश के संघीय ढांचे में विश्वास ही नहीं है।
जी बिल्कुल। हमारे साथ शिलोंग से रोशन राय जुड़ चुके हैं। रोशन, फोर्टी टू डेज, आज बयालीसवां दिन है लॉकडाउन का, और हम आज चर्चा कर रहे हैं क्या लॉकडाउन के पीरियड में एक नए भ्रष्टाचार का, भ्रष्टाचार की गाथा लिखी जा रही है। ये सवाल इसलिए करना पड़ रहा है, चर्चा इसलिए करनी पड़ रही है क्योंकि पीडीएस सिस्टम में बहुत बड़ा घोटाला सामने आया। प्रधानमंत्री किसान, किसान निधि योजना है, उसमें भी जो किसानों के लिए बेनिफिशियरी योजना थी उसमें भी घोटाला सामने आया। ये इसमें कोई दो मत नहीं है कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार CORONA VIRUS के खिलाफ अच्छा जंग लड़ रही है, लेकिन CORONA VIRUS के साथ जंग लड़ने के साथ भी जिंदगी जीने के लिए खेती बाड़ी, किसानी और दूसरे तरह के तमाम एक्टिविटीज़ होने चाहिए। क्या आपको लगता है कि इन एक्टिविटी, जब जो ये योजनाएं हैं, जो ये योजनाओं में घोटाला हो रहा है, आप क्या मानेंगे इसको?
जबरदस्ती वाली बातें हो गई।
बिल्कुल होना तो नहीं चाहिए, अगर हुआ है तो बुरी बात है, क्योंकि ये महामारी के समय में और एडिशनल प्रॉब्लम किसको चाहिए। और अगर बात करें तो ऐसे भी जो रिसीविंग एंड में होता है, ये तो किसानों, मजदूर, ये सब रिसीविंग एंड में होता है। और अगर घोटाला हुआ तो सबसे बुरा, बुरा तरह से झटका उनको ही लगेगा। देखिए, MEGHALAYA में जहाँ तक ये सवाल है, अभी तक तो ऐसी कुछ बात नहीं उठ के आई है, पर बिल्कुल एक दो जगहों से ऐसे बात उठी है, जैसे उनको PDF के चावल वगैरह वो सब तो मिल रही है, पर फिर भी उनको जैसे मिट्टी का तेल, लकड़ियाँ, ये सब नहीं मिल रहे। ये सब बात करें तो ये गरीब सेक्शन की बात है जो ये रूरल एरिया का, MEGHALAYA के रूरल एरिया में है। अगर दूसरों की बात किया जाए, जो जो दूसरी सेक्शन के वो जो गैस सिलेंडर्स यूज़ करते हैं, वो सब की तो ये सब समस्या अभी तक उभर के आगे नहीं आई। और जहाँ तक फार्मर्स लोग का सवाल है, रिलैक्शन रिलैक्सेशन दिया गया है, अभी से नहीं, पहले लॉकडाउन के बहुत पहले से रिलैक्सेशन दिया है, क्योंकि सरकार का कहना है कि ये लॉकडाउन इकोनॉमिक लाइवलीहुड और कंटेनमेंट ये बैलेंस संतुलन रखना बहुत ज़रूरी है और इसलिए बहुत सारे रिलैक्सेशन दिया गया था। और आपको पता है जो अभी ये सोइंग सीज़न है उसको ध्यान में रखते हुए भी सरकार ने ये काफ़ी रिलैक्सेशन दिया था। और एक बात और भी है, MEGHALAYA सरकार भी ये भी कर रही है कि अभी एक्सपर्ट कमेटी बना रही है, जैसे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, ये सब के जो जाएंगे गांव-गांव जायज़ा लेंगे, आ, क्या नहीं हुआ, क्या होना चाहिए और यहाँ से आगे कैसे बढ़े।
रोशन, MANIPUR से जो खबर आई थी, MANIPUR के ही BJP स्पोक्स पर्सन ने कहा था कि हमारे किस खेती बाड़ी का सीज़न है और हमारे किसानों के पास ट्रैक्टर चलाने के लिए डीजल का समस्या है, वाटर सप्लाई का भी प्रॉब्लम है, वहाँ पे फर्टिलाइज़र का प्रॉब्लम है। चूँकि MEGHALAYA प्लेन एरिया नहीं है, शायद इन चीज़ों की बहुत बड़े पैमाने पर वहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ती है। क्या ऐसी समस्या और है कि किसानों को किस तरह की समस्याएं आती है खेती के सीज़न में और सरकार किस तरह से उनको प्रोवाइड करती है चीज़ें?
देखिए, अभी तो सबसे मात्र प्रॉब्लम है किसान जो फेस कर रहे हैं, ऑफ कोर्स वो जो अपना प्रोड्यूस जैसे पहले जैसे सेल कर रहे थे वैसे नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि आपको पता है ये हालात क्या है। फिर भी सरकार ने उनको रिलैक्सेशन के लिए तौर पे ऑनलाइन भी किया था और एक टीम भी बनाया गया था जो गांव-गांव जाता है किसानों को मिलके उनसे प्रोड्यूस लेके यहाँ आके बे, बेच रहे थे। लेकिन वो सब चल रहा था। और अगर बात किया जाए तो मैंने जो बताया आगे, जो बिल्कुल PDF चावल ये सब मिल रहा है पर मिट्टी का तेल नहीं मिल रहा है। अगर गाँव फॉरेस्ट में जाओ तो फॉरेस्ट वाले उनको भगा रहे हैं। ये सब मामला बिल्कुल आगे निकल के आया था। और उससे ज़्यादा और और क्या-क्या उनको समस्या है ये फ़िलहाल तो अभी रंजीत निकल के नहीं आया है।
जी हाँ रोशन, आखिरी सवाल करना चाहता हूँ। ASSAM सरकार ये प्रयास कर रही है कि क्वारंटीन सेंटरों की संख्या बढ़ाई जाए और इसके लिए होटल इंडस्ट्री को शामिल किया जाए, होटलों को पेड क्वारंटीन सेंटर के रूप में विकसित किया जाए ताकि होटल इंडस्ट्री को भी फ़ायदा हो और जो लोग अपर क्लास के हैं, जो जनरल क्वारंटीन सेंटर में नहीं रहना चाहते हैं, उनके लिए व्यवस्थाएं अच्छी हो। MEGHALAYA में भी बाहर से बहुत से लोग लौट रहे हैं, सरकार ने प्रयास कर दिया है, तो क्या वहाँ भी ऐसा कोई प्लानिंग चल रहा है कि जो होटल्स है उनमें भी पेड क्वारंटीन सेंटर की व्यवस्था की जाए?
देखिए रंजीत जी, यहाँ पर पहले से ही जितने भी तीन चार होटल जो आइडेंटिफाई किए गए थे उसको पहले से ही जगह क्वारंटाइन सेंटर टाइप का बना दिया गया था, जहाँ पर हेल्थ वर्कर्स ये सब रह रहे थे। अगर बात करें क्वारंटाइन सेंटर की तो स्टेट गवर्नमेंट का ये कहना है कि काफ़ी बहुत सारे क्वारंटाइन सेंटर है यहाँ पर जो कि आइडेंटिफाई किया गया है और वो सब में काफ़ी स्पेस है। और जितने भी वो वापस लौट रहे हैं, जैसे जिस सिर्फ जिसका सिम्टम्स है उसको वहाँ पर चार चेक गेट्स है एंट्री एंड एग्जिट पॉइंट वहाँ पर टेस्ट किया जाएगा रैपिड टेस्ट किट से। अगर पॉजिटिव निकला तो उनको फिर लेके ले जाया जाएगा R T P C R test के लिए। वो छोड़ के अगर जो नॉर्मल है उनको अंदर स्टेट में घुसने की अनुमति दी जाएगी और उसके बाद उनको होम क्वारंटाइन किया जाएगा।
किया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद रोशन हमारे साथ जुड़ने के लिए।
और चौदह चौदह दिन का होम क्वारंटाइन अगर बात करें।
तो ये हमारे सहयोगी रोशन थे शिलोंग से, उन्होंने कहा कि वहाँ पे ऑलरेडी चार पांच होटलों का शिनाख्त हो किया है और वहाँ पे अच्छा काम कर रही है सरकार। जहाँ तक किसानों की समस्या की बात है तो शायद ASSAM और ASSAM के जो किसान हैं उनको जिस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, MEGHALAYA में MEGHALAYA के किसानों को वैसी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता है और वहाँ पे टीम बना बना दिया गया है और वो किसानों के पास जाते हैं। लेकिन आप पेड क्वारंटीन की बात कर रहे हैं, उसमें जो अपर क्लास के लोग हैं जो पैसा खर्च कर सकते हैं वो आएंगे, लेकिन वो जो हज़ारों हज़ार मजदूर बाहरी प्रदेशों में फंसे हुए हैं वो आएंगे, उन्हें भी तो उतनी ही उतनी ही सहूलियत के साथ क्वारंटीन सेंटर में रहना पड़ेगा। इसके लिए सरकारें व्यवस्था करेगी सभी के लिए। ये कहीं अनइक्वलिटी की बात तो नहीं आती है?
नहीं, इसमें इसमें अनइक्वलिटी की बात नहीं है। इसमें ऐसा है कि सरकारों को थोड़ा सा अगर ज़्यादा लोग यहाँ आएंगे तो लचीला रुख अपनाना पड़ेगा। जो लोग आएंगे उनकी सोर्स के ऊपर स्क्रीनिंग होगी, जब वो यहाँ आएंगे तो फिर उनकी स्क्रीनिंग कर कर, जैसा कि हमारे वित्त मंत्री और जो स्वास्थ्य विभाग भी देखते हैं, उन्होंने कहा था HIMANTA BISWA SARMA जी ने कि उनकी स्टैंपिंग करके उनको होम क्वारंटीन में रख दिया जाएगा, क्योंकि क्वारंटीन सेंटर के लिए सरकार बहुत लंबा चौड़ा तामझाम एक एक सीमा से अधिक नहीं खड़ा कर सकती है। देखिए, आज इस महामारी के दौर में, इस अप्रत्याशित संकट के दौर में हम मीडिया को हीट एंड रन वाली पॉलिसी नहीं अपनानी चाहिए। हम सरकार के ऊपर, व्यवस्था के ऊपर अंगुली उठा दें और विकल्प न बताएं। जैसे कि हमने किसानों की बात की, कल तक लॉकडाउन था, लोग लॉकडाउन में परेशान बता बताए जा रहे थे। दो दिन से देख रहा हूँ लॉकडाउन खुल गया, लोग फिर परेशान हैं कि अगर इस तरह की अफरा तफरी रही, जैम लग गया, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो रही है तो हम लोग मर जाएंगे। आपको लॉकडाउन भी पसंद नहीं है, आपको लॉकडाउन में फेज वाइज रिलैक्सेशन दिए जा रहे हैं, उससे भी तकलीफ हो रही है। तो या तो आप सरकार को कोई वैकल्पिक रास्ता बताइए, और या फिर जो हो रहा है उसमें अनुशासन पर्व इसको मानकर, इस इस सारे परिवेश को अनुशासन पर्व की तरह लेकर एक जिम्मेदार नागरिक की तरह हमें व्यवहार करना होगा।
जी बिल्कुल।
मीडिया से मैं विशेष रूप से अपील करना चाहता हूँ, मैं भी उसी प्रजाति का हूँ, कि हमें हीट एंड रन की जो पॉलिसी है कि सरकार के ऊपर एक आरोप लगा दो, सिन से गायब हो जाओ, वो अभी नहीं करना चाहिए। अगर हमारे पास आरोप है तो उसका विकल्प, उसका समाधान निकलने का रास्ता भी हमारे पास होना चाहिए और हमें सरकारों को, व्यवस्था को, सरकारी अफसरों को वो बताना चाहिए।
जी हाँ, इसी इसी मुद्दे में ही मैंने, आप भी थे उस दिन, तो मैंने आ, कहा था कि आप व्यवसायी वर्ग जो है उस दिन कोई थे, मैं नाम याद नहीं आ रहा है, कि आप उनको एक सिस्टम बता सकते हैं, एक ड्राफ्ट करके उनको दे सकते हैं कि चीज़ें सही तरह से चले, क्योंकि हमारी इकोनॉमी आने वाले दिनों में बहुत ख़राब होने वाली है। राजकुमार जी।
नहीं देखिए, <clears throat> एक मुद्दा दो, दो मुद्दे हैं। पहला मुद्दा है देश की अर्थनीति बचाई जाए या देश के लोगों की जान बचाई जाए।
जी।
ठीक है, कुछ देश जिन्होंने पहले सोचा था कि हम देश की अर्थनीति बचाएंगे, वो आज सत्तर हज़ार पिचहत्तर हज़ार लोगों को अपने देश में मरवा चुके हैं। चाहे इटली का एग्जाम्पल ले लीजिए, चाहे ब्रिटेन का एग्जाम्पल। मैं क्या कहा कि थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि भारत सरकार ने जो निर्णय लिया था और जिसको प्रत्येक, प्रत्येक राज्य सरकार ने समर्थन किया, आ, मैं वापस पॉलिटिकल साइज नहीं करूंगा, दुलुदा सारी सरकारों का कह रहा हूं मैं, चाहे CONGRESS रूलिंग स्टेट हो, चाहे BJP रूलिंग स्टेट हो, चाहे आम आदमी पार्टी और अदर हो, सबने समर्थन किया।
जी।
तो हम आज इस आंकड़े को पैंतालीस हज़ार तक रोक पाए हैं। आ, आप सोचिए चौबीस मार्च को लॉकडाउन हुआ था और आज तक भी पैंतालीस हज़ार का डाटा में रोक पाए। लोग अट्ठारह लाख तक पहुंच गए हैं, पंद्रह लाख तक का इन्फेक्शन पहुंच गया है। तो हमें इस चीज़ को सरकार को अप्रिशिएट करना चाहिए। जैसे प्रमोद जी ने एक बात बहुत अच्छी कही कि मीडिया को भी हिट एंड रन वाली पॉलिसी नहीं अपनानी चाहिए। जैसे अभी आप आज के टॉक शो के बारे में मैं कहना चाहूँगी, घोटाले की बातें हो रही है।
जी।
अब घोटाले की बातें हो रही है किंतु घोटाला कहाँ हुआ ये अभी तक कहीं नहीं हुआ। हाँ, मैं दुलुदा की बात से सहमत हूँ कि एक दो पाँच परसेंट मैंने तो कहा ही कि कुछ पंचायत पदाधिकारी ऐसे हैं जिन्होंने इस समय में गलत काम किया, उनका हम निंदा करते हैं, और चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, मैं बोलता हूँ कि उसकी हम निंदा करते हैं इस विषय में। किंतु इसको आप घोटाला किसको कहेंगे, लोग कंफ्यूज होंगे।
नहीं, उसको तो इंक्वायरी
दुलुदा टॉक शो में जब हम बैठ के बोलते हैं घोटाला हुआ तो लोगों को ये लगता है कि घोटाला हुआ। यहाँ क्या हुआ कि कुछ क्या बोलते हैं वो गांव के स्तर में, पंचायत स्तर में कुछ लोगों ने बेईमानी की है।
पंचायत
उस बेईमानी का आंकड़ा यदि सरकार की नज़र में आए तो कुछ लोगों को अरेस्ट भी किए, किया गया है।
पंचायत के सदस्य जो है वो भी सरकारी तंत्र का हिस्सा है, इसलिए ये मुद्दा
और सुन लीजिए रंजीत जी, आप देखिए रंजीत जी, नहीं नहीं ये
और नहीं,
हमने उठाया।
घोटाला नहीं बोल सकते।
और
अभी आपने शिलोंग के रिपोर्टर को पूछा, उसने मना कर दिया, अरुणाचल के रिपोर्टर को पूछा, उसने मना कर दिया।
नहीं नहीं, मुझ अगर मैं
बना बिल्कुल नहीं किया।
क्या है कि जब नहीं नहीं सर, आप जब रंजीत जी जब आप घोटाला
आप यहाँ पे आप यहाँ पे
नहीं
बोलते हो ना,
राजनीति कर रहे हैं।
नहीं, अगर राजकुमार जी,
उन्होंने उन्होंने
घोटाला होता है कि एक हजार रुपया सरकार ने रिलीज
राजकुमार जी मैं अगर ये
जी हाँ
किया था और नौ सौ करोड़ का घोटाला हो गया।
सोचूंगा कि आप लोग इसलिए इंक्वायरी नहीं दे रहा है क्योंकि पंचायत पंचायत आप लोग का हाथ में है, अलायंस में पंचायत आप लोग का हाथ में है।
घोट नहीं नहीं सर, इसमें इंक्वायरी का बात नहीं है, कंप्लेंट बेसिस में नहीं सर, ऐसे हमारे, अरे हमारे BJP के लोगों को भी ASSAM सरकार ने अरेस्ट करवाया, ऐसी कोई बात नहीं है इसमें।
नहीं नहीं, मेजोरिटी तो आप लोग का है ना, पंचायत मेजोरिटी तो आप लोग का है।
BJP सर कोरोना के सर कोरोना के समय में BJP कोई भी हालत में राजनीति नहीं करेगी, इसकी मैं आपकी गारंटी देता हूं।
अच्छा ठीक है, मैं ये स्कीम वाला बात छोड़ रहा हूँ। मैं रंजीत, रंजीत जी एक मैं छोटा बात बोलता हूँ अभी।
मैं गारंटी देता हूं, BJP कोई हालत में राजनीति नहीं करेगी इस समय में।
हाँ अभी अभी राजकुमार जी आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, मैं आपका बात का ऊपर एक बात बोल रहा हूँ। अभी अभी आपने बोला था कि आप नहीं, घोटाला, घोटाला का बात नहीं बोल रहा हूँ
नहीं, नहीं, घोटाला जब बार बार घोटाला बोल रहे हैं, घोटाला का, अरे कहीं बेईमानी हुई है और उसको आप घोटाला बताते हैं, लोगों के नजर में क्या आएगा, अरे कोई बहुत बड़ा SCAM हुआ है।
राजकुमार जी, घोटाला वाला, राजकुमार जी, राजकुमार जी घोटाला वाला,
प्रमोद जी, बेईमानी और घोटाला में क्या फर्क होता है?
प्रमोद जी आप बुद्धि, आप न्यूट्रल आदमी, आप बताइए,
मैं घोटाला में नहीं जा रहा हूँ, घोटाला
घोटाला अलग होता है, बेईमानी करने वाले लोग अलग, बेईमान लोग अलग होते हैं सर।
प्रमोद जी बहुत वरिष्ठ पत्रकार है, आप बताइए। और पंचायत स्तर पे हुआ क्या?
रंजीत जी मूल मुझे
पंचायत
आप प्रमोद जी मेरे को बताइए, आप इसको क्या घोटाला,
रंजीत जी,
पंचायत क्या सरकारी तंत्र का हिस्सा
आप दस लोग भाई,
रंजीत जी,
नहीं है?
अरे पंचायत के दस लोगों ने बेईमानी की, उसको आप घोटाला बोलेंगे।
राजकुमार जी का प्रश्न का एक मैं उत्तर देना चाहता हूँ, आप मुझे खाली पांच मिनट टाइम, दो मिनट टाइम दीजिए,
घोटाला वो होता है कि सौ रुपए में से नब्बे रुपए खा जाया जाता है और लोगों के पास नहीं। यहाँ तो मैं बोलूँगा पांच परसेंट बेईमानों ने बेईमानी की है।
नहीं, मैंने पहले भी कहा था कि ये आइसो, ये ज़रूर सही बात है कि आइसोलेटेड, आइसोलेटेड इंसिडेंसेज है और ये कोरोना महामारी के वक्त में अगर ये सामने आ रहे हैं तो सरकार को
आइसोलेशन कैसे है सर?
मैं एक दूसरे मुद्दे पे आऊंगा।
अपना तंत्र को कड़ा कर कर इस तरह के लोगों को सामने लाया जाना चाहिए।
स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए।
और अगर और अगर हम लोग साहित्यिक भाषा में या फिर व्याकरण की दृष्टि से कहें तो घोटाले और बेईमानी में फ़र्क ये है कि बेईमानी आइसोलेटेड इंसिडेंसेज होते हैं उनको कहा जाता है और घोटाला उसको कहा जाता है कि जब कोई बहुत ही संगठित तरीके से, योजनाबद्ध तरीके से एक व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह है कोई आर्थिक भ्रष्टाचार को अंजाम देता है तो उसे घोटाला कहते हैं।
व्यापक स्तर में
दुलू, हमारे पास समय की कमी है।
अच्छा, मैं अभी दो मिनट खाली।
जी हम बिल्कुल।
अभी अभी राजकुमार जी ने एक बात बोला था कि आप लोग को सब पार्टी सहयोग कर रहा है, आप लोग मिलकर काम करना चाहिए, लेकिन आप लोग ये नहीं कर रहा है, इसलिए नहीं कर रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ। अभी देखिए, अभी ये ये 24 तारीख को दो महीना हो जाएगा, 17 तारीख को लॉकडाउन खुलेगा, फ्लाइट शायद 17 तारीख का बाद बाद खुला होगी। तो जब लॉकडाउन घोषित किया था प्रधानमंत्री ने, उसका पाँच घंटा बाद लॉकडाउन शुरू हो गया, आठ बजे किया है प्रेस मीट, बारह बजे से शुरू हो गया। हम लोग का अभी चार संसद ASSAM का CONGRESS पार्टी से दिल्ली में फंसा हुआ है। आप लोग को बहुत लेटर दिया है सरकार को कि हम लोग को ASSAM जाना चाहिए, हम लोग को काम करना चाहिए, आप लोग परमिशन दीजिए। और आप दूसरा तरफ जाइए, आप लोग का भी सांसद, क्योंकि पार्लियामेंट चल रहा था वहाँ पे, आप लोग का भी तीन चार सांसद वहाँ पे था, वो लोग स्पेशल या कोई फ्लाइट में वो लोग GUWAHATI पहुँच गया। मैं नाम भी बोल दूंगा, प्रधान बोरुआ बोरुआ देखिए, तपन गोगोई देखिए, पल्लव लोचन दास देखिए, वो लोग भी दिल्ली में था लेकिन वो लोग पहुँच गया ASSAM. अभी तक आप लोग का पार्टी ने हम लोग को सार संसद को अभी तक कोई परमिशन नहीं दिया, ये अच्छा बात है क्या? ये वो लोग यहाँ आने से तो आसा, आप बोल रहे हैं, अभी अभी बोल रहे हैं सब मिल के काम करना चाहिए, और ऊपर से आप लोग परमिशन नहीं दे रहे, ये ये कहाँ?
सर सुनिए, ASSAM अच्छा सुनिए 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 सर सुनिए, ASSAM सरकार ने ASSAM सरकार ने हजारों लोगों को ASSAM में आने का परमिशन दिया है। ASSAM सरकार बोले आप ऑनलाइन अप्लाई करिए आ जाइए।
नहीं नहीं नहीं, आप हजारों लोग में मत जाइए, आप लोग का देखिए, नहीं नहीं लेटर दिया है राजकुमार जी, लेटर दिया है आप लोग को, राजनीति नहीं, नहीं आप लोग को, आप लोग को, आप लोग को शर्म आना चाहिए, आप लोग को लेटर क्यों देना चाहिए?
अब आपके सांसद नहीं आना चाहते उसमें सरकार क्या करे सर? वो तो सर वो राजनीति करने के लिए लेटर दिया जाता है। आने वाले लोग राजस्थान से बसों में आ गए सर सुनिए, लोग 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 बॉम्बे से बस में आ गए, लोग बॉम्बे से गाड़ी लेके आ गए, लोग दिल्ली से गाड़ी लेके आ गए।
नहीं दे रहा आप लोग परमिशन नहीं दे रहा, तो इसमें तो राजनीति का बात आएगा।
अरे सर कहीं नहीं है सर, पूरा दुनिया को परमिशन मिले।
आप देखिएगा प्रद्युत बोरदोलोई, गौरव गोगोई, अब्दुल खालेक सब फंसा हुआ है,
अभी कोटा से बच्चे हैं,
देखिए, कोरोना कोरोना संकट से हम गुजर रहे हैं
सब दिल्ली में फंसा हुआ है।
चलिए
और दो राजनीतिक
कम से कम
परमिशन
पार्टी की बात,
बाई रोड परमिशन दे दीजिए, बाई रोड देने नहीं दे रहा
बाई रोड सर आप लोग
दो राजनीतिक दल जो सत्तारूढ़
है, परमिशन नहीं दे रहा है,
ASSAM टूरिज्म में अप्लाई कर
पार्टी भाजपा और
नहीं दे रहा।
दीजिए, आ जाएगा ASSAM. क्या बात कर रहे हैं,
अपोजिशन CONGRESS के
आ,
परमिशन नहीं
लीडर एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं।
आप लोग एक तरफ बोल
आना नहीं चाहते सर,
उनके वो कह रहे हैं, DULU Ahmed कह रहे हैं
रहे हैं मिलके काम करना चाहिए, और एक तरफ
आना नहीं चाहते सर,
कि
आप लोग को हम CONGRESS
आना, आपके आना नहीं चाहते लोग,
भाजपा के सांसद आ गए, लेकिन
का पार्टी का संसद तो आने नहीं दे रहा
आना
CONGRESS के सांसद दिल्ली में
है।
आना नहीं चाहते वो लोग, आना
नहीं नहीं, ये
जो फंसे
नहीं,
गलत बात है।
हुए हैं उनको आने,
दो महीना कौन आने नहीं चाहेगा,
अरे आना ही नहीं चाहते सर वो लोग,
वो कई बार लेटर देने के बाद भी उनको
दो महीना कौन नहीं आना चाहेगा, ये
ऐसा हो ही नहीं सकता है,
आने का मौका नहीं दिया जा रहा है।
तो हो ही नहीं सकता।
ऐसा पॉसिबल हो सकता है क्या?
दो महीना अगर आप कोई नॉर्मल आदमी को भी बोलेंगे
कोरोना संकट से हम गुजर रहे हैं और राजनीति जारी है।
क्या मजाक, आप दुलूदा मजाक
कि आप मत रहिए, नहीं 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 नहीं,
कार्यक्रम में शामिल
कर रहे हैं हम,
मैं नहीं मानूंगा, आप मान लीजिए, कम से कम ये
होने के लिए आप सभी का धन्यवाद और ये
आप मजाक
जेन्युइन बात बोल रहा हूं
मसला
कर रहे हैं,
मैं, ये मैं
वो आपस में समझा सुलझ लेंगे।
आपका संसद आपका
जेन्युइन बात बोल रहा हूं, आपको मान लेना
लेकिन सबसे बड़ी
संसद
चाहिए।
बात जो है, आज बयालीसवां दिन है और हम कोरोना संकट से उभरने की बात कर रहे हैं, साथ में मिलकर लड़ने की बात कर रहे हैं, लेकिन राजनीति भी जारी है और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप भी जारी है।
क्या मजाक।
इससे उभरना होगा क्योंकि देश एक महासंकट से गुजर रहा है, मिलकर इस संकट से लड़ने की जरूरत है। मुद्दा में इतना ही, धन्यवाद।